जै स्री किरिष्णा आज हम स्रीमत बगवत गीता के आध्याय दो के स्लोग नमबर 16, 17, 18, 19, 20 पर चर्चा करेंगे नास्तो वी तते भाव नाभाव वी तते स्ते उब्योरपी द्रश्टोंत स्तवन्यो स्तत्वा धर्भी सिवेद इस लोग में बगवान स्री किर्षिन अर्जुन को ये समझाते कि क्या वास्तविक है और क्या एवास्तविक है असत अर्था जिसका कोई अस्तितो नहीं होता और सत अर्था जो वास्तविक है जिसका कभी अभाव नहीं होता यह सत्य को जानियों ने अनुबो किया है जब हम इस सत्य को समझते हैं तब हम बोतिक बंदनों से मुप्तो सकते हैं और मोकस की प्राप्ती कर सकते हैं जिसमें संपून शरीर व्यापते उस आत्मा को अविनासी जानो इस अविनासी आत्मा का विनास कोई भी नहीं कर सकता आत्मा अजर अमर है हमें अपने पैचान सरीर से नहीं बल्के आत्मा से करनी चाहिए अनंतन इत्य देहा नित्य श्योकता सरीर नह अनासिनो प्रमेश है तसमादू देश है भारत इस लोक में बगवान सरी केरचन अरजुन को सिखा रहे हैं कि हमारा ये सरीर नासवान है अरतात एक दिन इसका नास निश्चीत है सरीर जनम लेता है बढ़ता है और फिर नश्ट हो जाता लेकिन आत्मा जो इस सरीर में निवास करती है वै अविनासी है जिसे मापा नहीं जा सकता आत्मा को कोई अंत नहीं होता इसलिए है अरजुन अपने करतवे का पालन करते वे यूद करो और धरम की रक्षा के लिए खड़े हो जाओ ये एनम वेती हंतारम ये स्चेम मन्यते हतम उभोव तोन विक्यानिती नायम हंती नहन्यते अर्थात जो ये सोचता है कि आत्मा मारता है ये जो ये सोचता है कि आत्मा मारा गया वे दोनों अग्यानि है वास्तों में आत्मा को नहीं तो किसी को मारती है और नहीं मारी जा सकती है नहीं जायते मीरियते वा कदाची नायम बुद्वा भविता वानू बै अजो नितिय सास्योतोयम पूराणों नेहनियते हनेमान सरीरे हातमा का ने तो कभी जनम होता है और नहीं कभी मृत्व होती है ने तो वे उत्पन होती है और नहीं बविशे में कभी उत्पन होगी वे अजनमा हमेशा रहने वाला और अनन्त है जब सरीर नश्ट होता है तब वे नश्ट नहीं होती इसलिए है अरजुन धर्म की रक्षा के लिए यूद करना गलत नहीं है गीता ग्यान की कोज में अमारे साथ जुड़े रहने के लिए धन्यवाद राधे राधे